लेगे CBI एक independent agency है किस वजह से एक साथ इतने सारे धिकानों पे छापे मारी हो रही है किस case को लेकर हो रही है और क्या जानकारी उनको मिल रही है नहीं मिल रही है मुझे लगता है थोड़ा अभी और समय बीटने की जोरत है उसके बाद ही जानकारी स्वश्क तोर पर सामने है राबड़ी आवास सहित लालुय अदब के 17 आवास पर बकायदा CBI की रेड के बाद चिराक पासवान ने एक बड़ी बात कह दी है और आप इस बयान से अंदाज तोर पर ज़लक रहा है कि वो कहीं ने कहीं BGP जो है उसका समर्थन करते हुए दिख रहे हैं जहां एक तरफ लगातार RGD ये कह रही है कि CBI का इस्तमाल हो रहा है पॉलिटिकल इसका इस्तमाल हो रहा है वहीं चिराक पासवान ने इसे सिरे से खारीज कर दिया है और ये कह चिराक पासवान की पूरी बातों को सुनिए फिर आपको इस बात का अंदेशा हो जाएगा कि कैसे चिराक पासवान CBI के इस रेड को जो है वो जायश ठरा रहे हैं आप देखिए पूरा वीडियो चिराक जी आज लालुई आदब के सत्रा ठीकानों पर CBI की रेड हुई है क्या कहिएगा इस पर क्या कारण है किस वजह से यह चापे पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे हैं किस वजह से एक साथ इतने सारे ठेकानों पर चापे मारी हो रही है किस केस को लेकर हो रही है और क्या जानकारी उनको मिल रही है नहीं मिल रही है मुझे लगता है थोड़ा अभी और समय बीतने की जोरत है उसके बाद ही जानकारी स्वश्च तौर पर सामने है पर यह साहा जारा है कि जातिये जंगना को दवाने के लिए यह रेड की जारी है बिहार में मैं जैसा मैंने कहा कि आभी मैं इस पर कोई भी ही टिपनी करने के लिए मुझे ज Soyos को क्या तो यह मानता हूँ कि 친 amendज ब्रीड प्रशवाओं अपने में एक independent agency संभवता ऐसे जानकारी सामने आई होगी उस विशेपट ये लोग जो जाच करें नहीं करें बट जो सच्चाई है वो सामने आज़ाए कि अगर कुछ होगा तो सामने आएगा नहीं कुछ होगा तो मामला बतौर रेल मंतरी रहते जमीन लेकर नौकडी देने की मामला है 15 साल के बाद इस मामले में नया केस F.I.R. दर्च किया गया पंदरा साल के बाद क्या लगता उचीत है 15 साल के बाद इस तरह का F.I.R. दर्च करना अगर कोई जानकारी होगी, तभी संभवता इस तरीके से किया गया होगा, मैं भारबा मैं इस बात को मैं यही मैं कहा रहा हूँ कि यह जांच का विशे है, पर यह जांच होने दीजे किस वज़ा से, यह rates हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, जो सच्छा यह समने है, पर राज़त का पर देखना को लेकर आप पक्सदर रहे हैं, अभी फिलाल वार्तमान में क्या कुछ चल रहा है, क्या लगता है, CBI का चापा मुक्यमंत्री को कि संकेत है, दी कि मुझे लगता है, दोमुच चीजों को जोड का नहीं देखा जाना चाहिए, अगर दोमुच चीजों को जोड कर अगर देखा जा रहा है, तो कहीं ना कहीं ये कहने का प्रयास हो रहा है कि पॉलिटिकल कार्णों से ये रेड हो रही है, मुझे लगता है, CBI या एक स्वतंद्र एजनसी है, उनके पास कोई जानकारी आई होगी, उन्होंने चापे मारी की गई होगी, पर इसको एक पॉ परतन किया है, तो मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई दवाब की राजनीती होगी, रेड दिखा कर जातीय जनकारना को टालने का प्रयास होगा, जातीय जनकारना करा है, हम लोग उनके साथ है, बर राजत का कहना है कि BJP के दवाब पे ही CBI चापे मारी कर रही है, जरूर उन् मुझे लगता है, अगर कोई जानकारी CBI के पास होगी, वो उसको खंगालने का प्रयास कर रही होगी, बड़ जो भी सचाई है, वो चल सामने है, आर्देडी और नितिखा किये जा रहे है, कहा जा रहा है कि जो चापे मारी का समय है, वो गलत है, राजत परिसान करने का रो